Welcome to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट द interrupts. तो यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, what is interrupts and classification और क्लासिफिकेशन क्लासीफाई द 8085 interrupts. जो Microprocessor 8085 होता है उसमें कितने interrupts होते हैं और उनका क्लासिफिकेशन कैसे किया जाता है। तो सबसे पहली बात तो है यहाँ पर what is interrupts. तो interrupts होता क्या है? Interrupt को बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, रटना नहीं है। जो समझ में आया वो लिखिए, छोटे छोटे सेंटेंस बनाइए। हम कोशिश करेंगे कि आपको लिखने की समझने की सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले interrupts को हम समझते हैं कि interrupt होता क्या है। तो interrupt Microprocessor में ये होता है कि जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं interrupts के लिए, यदि दो लोग बात कर रहे हैं और यदि दूसरा बंदा, तीसरा बंदा कोई बीच में डिस्टर्ब करे तो इस वर्ड का हम लोग यूज करते हैं अधिकतर कि बीच में interrupt मत किया करो, तो उसी को बोलते हैं interrupt. कोई प्रोसेस चल रहा है, दो लोग आपस में बात कर रहे हो, बीच में किसी थर्ड पर्सन ने डिस्टर्ब कर दिया, उसी को बोलते हैं हम interrupts. तो इसी, इसी तरह से Microprocessor में भी interrupts होता है। जब Microprocessor 8085 बेसिकली पहले तो ये बात समझ लीजिए कि Microprocessor इंटरप्टेबल डिवाइस है। अब इंटरप्टेबल डिवाइस का मतलब क्या होता है, इंटरप्टेबल का मतलब क्या होता है? मान लीजिए कोई भी, कोई भी यदि इसका एडिशन कर रहा 2 3 1 5, इसको ऐड कर रहा है, क्लियर है, इसका एडिशन कर रहा है वो, और एडिशन करते करते इसको मान लीजिए यहाँ पर मैं 4 और लिख लेता हूँ, उसने 4 को ऐड किया, 4 में 2 ऐड किया तो 6 हुआ, और 6 के बाद जब यहाँ पहुँचा तो इतने बीच में आ गया interrupt, interrupt आ गया, क्लियर है। तो अब interrupt आ गया बीच में, मान लीजिए एक दुकानदार है, वो पैसे जोड़ रहा है, एडिशन कर रहा है और बीच में दूसरा ग्राहक आ गया, कोई दूसरा ग्राहक आ गया, तो इस काम को छोड़ के दुकानदार जो है उस ग्राहक को सौदा देगा और उसको सौदा देने के बाद फिर लौट के यहाँ पर आएगा। अब दुकानदार क्या करता है, फिर यहीं से स्टार्ट करेगा ये एडिशन, तो ये तो टाइम बढ़ गया यहाँ पर काम करने में, तो ये इंटरप्टेबल डिवाइस नहीं हुई। इंटरप्टेबल डिवाइस कब होती है? Interrupt, interrupt, इंटरप्टेबल डिवाइस कैसे होती? तभी इंटरप्टेबल डिवाइस होती जब वो four plus three, four plus two six plus three nine, यहाँ पर 9 आया और 9 उसने ऐड किया और interrupt आ गया। Microprocessor में जो चलता है, यदि Microprocessor एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा है इसके एडिशन का और बीच में कोई interrupt आ गया, तो क्या करेगा Microprocessor? Microprocessor जितना यहाँ से यहाँ तक का एडिशन उसने किया था नाइन, नाइन को कहीं पर सेव करके जाएगा और उसके बाद interrupts से रिलेटेड काम करने चला गया। कहाँ चला गया? आईएसआर। इसको अभी बताएँगे डिटेल में पूरा आईएसआर पर। फिर यहाँ क्या होगा, यहाँ क्वेश्चन मार्क है कि यहाँ पर क्या होगा, मीन्स इसी को बोलते हैं interrupt. तो यहाँ से interrupt आई, interrupt सर्विस रूटीन में गया, वहाँ पर काम करने लगा, इसको बात कर देते हैं। और यहाँ से लौट के जब ये काम कंप्लीट हो जाएगा, interrupt से रिलेटेड काम कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो Microprocessor लौट के यहीं पर जहाँ काम छोड़ के गया था बीच प्रोग्राम में, तो लौट के वहीं पर वहीं से स्टार्ट करेगा, ना कि स्टार्टिंग से। उसने पहले ही एडिशन कर लिया था, यहाँ तक एडिशन कर लिया तो वो नाइन आया था और नाइन को वो सेव करके गया है। और उसने नाइन के बाद जब लौट के आया interrupt से रिलेटेड ऑपरेशन करके, तो लौट के नाइन में वन ऐड किया, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन आंसर निकाल देगा। तो यदि कोई डिवाइस ऐसा काम करती है, कोई ऑपरेशन कर रहा है और बीच में ही कोई interrupt आता है, interrupt से रिलेटेड ऑपरेशन कर ले और ऑपरेशन interrupt से रिलेटेड काम कंप्लीट करने के बाद जहाँ पर ये प्रोसेस छोड़ के गया था प्रोग्राम, वहीं पर लौट के वहीं से, वहीं से फिर स्टार्ट कर दे, तो ये भी काम हो गया, वो भी काम हो गया, interrupt से रिलेटेड काम। यदि ऐसी डिवाइस है तो ऐसी डिवाइस को बोलेंगे इंटरप्टेबल डिवाइस। और Microprocessor कैसा है? Microprocessor interrupt driven device है, इंटरप्टेबल डिवाइस ये भी कह सकते हैं, interrupt ड्रिवन डिवाइस है। ड्रिवन का मतलब क्या है? ड्राइविंग बोल सकते हैं इसको। इंटरप्ट ड्राइविंग क्या, जैसे ड्राइवर होता है तो वैसे ही गाड़ी चलाता है, ऐसे ही interrupt के अकॉर्डिंग ड्राइव होने वाली डिवाइसेस के लिए इसको, इसको interrupt ड्रिवन डिवाइस भी बोलते हैं और इंटरप्टेबल डिवाइस भी बोलते हैं। Microprocessor ऐसा ही ऑपरेशन करने की क्षमता रखता है, इसलिए Microprocessor में क्वेश्चन आता है what is interrupt. Clear है? तो अब इसके बाद आते हैं हम कि interrupt क्या होता है। अभी interrupt आता कहाँ से है, तो पहले ये समझिए, Microprocessor में interrupt इंटरनली भी आ सकता है और एक्सटर्नली भी आ सकता है। एक्सटर्नली का मतलब interrupt के बाहर से भी आ सकता है, ये जो प्रोसेस कर रहा था Microprocessor, कोई भी ऑपरेशन कर रहा था तो इंटरनली भी आ सकता है और बाहर से भी आ सकता है एक्सटर्नली। तो एक्सटर्नली क्या होता है ये समझना होगा। यदि Microprocessor के बाहर से interrupt आ रहा है, कोई दूसरी डिवाइस interrupt भेज रही है, तो उसको बोलेंगे क्या, एक्सटर्नल interrupts. और यदि अंदर, अंदर से ही interrupt आ रहा है, Microprocessor के अंदर से ही सॉफ्टवेयर के थ्रू interrupt आ रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे, software interrupts. क्लियर है? अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत सटीक एग्जाम्पल है। देखिए एग्जाम्पल का ध्यान रखना, एक एग्जाम्पल ये ध्यान रखना जो हमने दिया क्या है interrupt पढ़ते समय, हाँ ऐसा है, ये एग्जाम्पल ध्यान रहेगा, ये कहानी सब लिख ले जाएँगे, अब गारंटी हमारी है एग्जाम्पल जो हम दे रहे हैं वो। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, यदि हम यहाँ पर क्लास चल रही है और हम, हम आपको पढ़ा रहे हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं, और यदि हम Microprocessor हैं और आप लोग interrupt हैं। यदि हम कोई प्रो, हम कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मतलब लेक्चर को जो है पढ़ा रहे हैं, हम लेक्चर ले रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, कोई प्रोसेस कर रहे हैं, लेकिन ये Microprocessor में यदि interrupt आ गया, मान लीजिए आप लोगों ने कोई क्वेश्चन किया, तो आप क्या हैं इस टाइम, आप लोग क्या हैं, आप लोग interrupt हैं। क्लियर है? मैं Microprocessor हूं, आप interrupt हैं, सभी लोग। Interrupt एक नहीं, interrupt दो हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, दस हो सकते हैं, कितने भी interrupt हो सकते हैं मान लीजिए, लेकिन Microprocessor एक ही है। Microprocessor के interrupt आया कहां से? यदि आप लोगों ने क्वेश्चन किया, एक्सटर्नली interrupts हैं। क्लियर है? तो ये एक्सटर्नल interrupts होते हैं Microprocessor में, और कुछ interrupts ऐसे होते हैं जो इंटरनली interrupts होते हैं, जो अंदर से आते हैं। जैसे आपने क्वेश्चन किया हमसे तो ये एक्सटर्नली क्वेश्चन आया, और ये कुछ interrupt इंटरनली हो सकते हैं, जैसे हम पढ़ा रहे हैं और हमारे अंदर से ही, हमारे सिस्टम में ही कोई प्रॉब्लम आ जाए, मान लीजिए हमें खांसी आ जाए, तो हम पढ़ाएंगे या सेंटेंस पूरा करेंगे या टॉपिक पूरा करेंगे या पहले खांसेंगे? पहले हम खांसेंगे। यदि हमें चक्कर आ जाए तो हम पहले चक्कर लेंगे। हमें ऐसा नहीं कि काम करना है पहले काम करेंगे फिर चक्कर आएगा तो चक्कर बाद में लेते रहेंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। मस्त मस्त तरीके से पढ़ना है, मजा लेते हुए। एग्जाम्पल का विशेष ध्यान दें जो हम बता रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर यदि interrupt दो तरह से आ सकता है, यदि आपने पूछा तो ये एक्सटर्नली interrupts है, हमें खांसी आ गई, चक्कर आ गया तो वो इंटरनली interrupts है। ऐसे ही Microprocessor में आउट आउटसाइड की डिवाइस कोई interrupt interrupt कर रही है, Microprocessor कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा है और बाहर से कोई डिवाइस उसको डिस्टर्ब कर रही है, तो उसको बोलेंगे एक्सटर्नली interrupts. दूसरा क्या है, Microprocessor में software interrupts क्या है, इसी प्रोग्राम में, इसी प्रोग्राम में यदि एक इंस्ट्रक्शन लगा दी जाए interrupt से रिलेटेड, तो इसी प्रोग्राम में एग्जीक्यूट करता रहेगा। जब वो इंस्ट्रक्शन आएगी तो प्रोग्राम कहाँ चला जाएगा, interrupt से रिलेटेड काम करने चला जाएगा। क्लियर है? तो अभी इतना ही रहने दें। अब लिखा क्या है हमने यहाँ पर देख लेते हैं। क्लियर है? बिल्कुल सटीक। Interrupt कब आता है? जब Microprocessor कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूशन करता है। क्लियर है? तो यहाँ पर जो लिखा है, interrupt is an internal और external event, internal और external event which may disturb the sequence of execution of main program. जो Microprocessor अपना असली प्रोग्राम, मेन प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा था, उसके बीच में ही कोई, कोई डिस्टर्ब कर दे, इंटरनली और एक्सटर्नली डिस्टर्ब कर दे, किसको? Disturb the sequence of execution. जो प्रोग्राम को एक एक करके, एक एक करके ऑपरेशन कर रहा था, सीक्वेंस से प्रोग्राम एग्जीक्यूशन कर रहा था, यदि बीच में डिस्टर्ब कर दे कोई इंटरनली या एक्सटर्नली, तो उसको क्या बोलते हैं हम? किसको डिस्टर्ब करते हैं? मेन प्रोग्राम को, उसे बोलते हैं हम interrupt. तो interrupt की बहुत सटीक डेफिनेशन लिखी है, interrupt is an internal और एक्सटर्नल, एक्सटर्नल इवेंट, इवेंट का मतलब घटना, कोई घटना घटी, which may disturb the sequence of execution of main program in MUP. Microprocessor के मेन प्रोग्राम में डिस्टर्बेंस कर दे, डिस्टर्ब कर दे बीच में, उसी को बोलते हैं हम interrupts. क्लियर है?
हमने इसी बात को थोड़ी और अच्छा समझाने की कोशिश की है। तो अगर डेफिनेशन लिखनी है तो यहाँ पर एक बार कॉमा लगा दिया हमने, यहाँ पर आपको इतनी ही डेफिनेशन लिखनी है interrupt की, थोड़ी सा समझना है तो आपको यहाँ पर हमने दो लाइनें और लिखी हैं। When MUP executing main program, देखिए मेन प्रोग्राम है, main program, when MUP executing main program if any other operation is required. Interrupt कब आएगा? जब कोई ऑपरेशन करना होगा। Operation is required then MUP stop main program. The MUP ने अपने प्रोग्राम को रोक दिया, यहीं पर 9 ऐड किया तो यहीं पर छोड़ दिया, रोक दिया यहीं पर। ये, तो stop main program and go to the ISR, ISR में चला गया। यही बात लिखी है जो हम समझाते, and go to the ISR. ISR का मतलब समझा रहे हैं, आईएसआर का मतलब होता है interrupt service routine. Interrupt service routine का मतलब क्या होता है? Interrupt से रिलेटेड सर्विस करने वाले रूटीन पर चला गया। ये जो प्रोग्राम था ये कौन सा प्रोग्राम था? ये मेन प्रोग्राम था। यदि यहाँ पर काम करने चला गया, मान लीजिए यहाँ पर भी कोई काम था, मान लीजिए एट माइनस फोर करने के लिए कह दिया था किसी ने कि एट माइनस फोर करके आंसर बताओ पहले, फिर एक प्रोग्राम बाद में करते रहना। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये आईएसआर हो गया। एक एग्जाम्पल दे के कर रहे हैं हम, ठीक है ना, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके उसने क्या दिया कि interrupt आ गया 9, इसने इन तीन चीजों को ऐड किया, 9 आया, 9 को सेव कर दिया उसने, interrupt आ गया, तो कहाँ चला गया? आईएसआर में। आईएसआर में काम होगा कोई करने के लिए, क्या वहां भी एक प्रोग्राम होगा, मिनी प्रोग्राम, चाहे जहां हो, चाहे आईएसआर में हो चाहे प्रोग्राम में हो, मेन, इसको बोलते हैं हम मेन प्रोग्राम, इसको बोलते हैं हम क्या, मेन प्रोग्राम। क्लियर है। और यहाँ से चला गया, यहाँ पर उसने कहा ये प्रोग्राम रन कर दो, एट माइनस फोर कर दो, तो रिजल्ट तो आ गया 4, जो भी 4 आए यहाँ पर काम किया, कंप्लीट हुआ जब काम, यहाँ पर कंप्लीट हुआ काम, तो लौट के कहाँ चला गया प्रोग्राम, आया था देखिए यहाँ और चला गया, यहाँ से लौट के जाएगा, कहाँ जाएगा, जहाँ इसने काम छोड़ा था। वही बात बिल्कुल लिखी है, when MUP executing main program, ये काम कर रहा था, if any other operation is required, कोई दूसरा अर्जेंट काम था वो करना था, then MUP stop main program, MUP ने अपने काम को यहाँ पर स्टॉप कर दिया, and go to the ISR, और चला जाएगा आईएसआर पर। क्लियर है। And complete the interrupt related special operation, interrupt में स्पेशल काम का, ये स्पेशल ही काम हुआ है, इस, इससे तो हटके हुए स्पेशल ऑपरेशन। आफ्टर दैट, उसके बाद after then, after then again come back to the main program, लौट के फिर मेन प्रोग्राम पर आएगा, कंटिन्यू द प्रोग्राम एग्जीक्यूशन, इस प्रोग्राम के कंटिन्यू एग्जीक्यूशन करता रहेगा। This process is called interrupt method, इसी को बोलते हैं हम interrupt मेथड। क्लियर है, आगे समझ में। अब आती है बात ये, क्लियर है, ये तो हो गई interrupt की डेफिनेशन, what is interrupt. आगे उसने कहा था क्लासीफाई द 8085 interrupts. 8085 जो Microprocessor होता है उसके interrupts को वो कह रहा है क्लासिफिकेशन करो, कितने तरह के होते हैं क्लासिफिकेशन interrupts के। इस, इस एग्जाम्पल को ध्यान रखना और क्लास में स्टूडेंट के बीच में जो क्वेश्चन का है उसको भी ध्यान रखना है। इसके बाद हम आते हैं कहाँ पर, हम आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ interrupts. तो hardware interrupt और software interrupts, इसको बाद में पूरा करेंगे, पहले समझ लो। हार्डवेयर और software interrupts होते क्या हैं, इसको समझना है आपको। Microprocessor 8085 में ऐसे ब्लॉक डायग्राम पड़ा होना चाहिए पहले से, और पिन डायग्राम। यदि आप interrupt पढ़ने के लिए आए हैं तो ये निश्चित तौर पर आपने पढ़ रखा होगा। ये क्या है, ब्लॉक डायग्राम में था interrupt, interrupt कंट्रोल था, एक interrupt कंट्रोल था, उसमें क्या लगी थी, उसमें छह पिनें लगी थी, एक अंदर को फिर एक बाहर को, फिर ऐसे इस तरह से आपने पिनें पढ़ रखी थी। कौन कौन सी थी यहाँ पर पिनें, ये बताइए कौन कौन सी पिन थी यहाँ पर। एक पहली थी आई एन टी आर, इसको समझाएँगे अभी। यहाँ पर क्या थी, I N T, block diagram पढ़े होंगे तो इस पर बार लगा रहता है, मतलब बार लगा है इस पिन पर, एक बायर है एक, तो इस पर बार लगा है, इसका मतलब जीरो पर काम होगा। यहाँ पर क्या लिखा था, आर एस टी कितना, 5.5, आर एस टी 6.5, आर एस टी 7.5, तीन पिन है। और लास्ट वाली कौन सी है, trap, T R A P, trap. Clear है। छह पिनें थी interrupt से रिलेटेड, interrupt से रिलेटेड छह पिन थी, ध्यान रखिएगा। अभी इसका बहुत कॉन्सेप्चुअल है, इसमें हम भाग नहीं रहे हैं एकदम, हम पूरा फंडा क्लियर करा रहे हैं। बस वीडियो देखिए, बिल्कुल मन लगा के देखिए, जो बोले उसको समझिए, कुछ देर समझ में ना आए तो उसको दिमाग में रखिए, ऐसा बता दिया आगे वो फंडा क्लियर हो जाएगा। हम पूरी ताकत लगाए हैं कि आपको एकदम फंडा क्लियर हो। डिटेल में लगे थोड़ी सा तो धीरज रखिएगा थोड़ी देर और फंडा क्लियर होगा। इसी वीडियो को एक बार देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद क्या करें, उसके बाद आप अपना नोट्स बना लीजिए, वीडियो को एक दो बार देख लीजिए, पढ़ने की ही जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी बुक से पढ़ने की, इससे अच्छा कहीं मिलना ही नहीं है। चलिए, तो ये हो गया आपका। यहाँ पर क्या लगा होता था, ब्लॉक डायग्राम का हिस्सा बना रहा हूं मैं interrupt से रिलेटेड। यहाँ पर कैसी लगी थी, एक बस लगी थी बाई डायरेक्शनल। यहाँ पर 8 बिट क्या था, इंटरनल, 8 बिट इंटरनल, इंटरनल बस लगी थी। और यहाँ पर क्या था, ये पूरा ये Microprocessor था। यहाँ से लेके सब Microprocessor बना दिया है मैंने, Microprocessor. क्लियर है। यहाँ पर interrupt से रिलेटेड, interrupt से रिलेटेड 6 पिनें लगी दिख रही हैं यहाँ पर, लेकिन 6 interrupt नहीं है यहाँ पर, 6 interrupts नहीं है। Interrupt से related pins, number of pins 6 है, 1 2 3 4 5 6। लेकिन इसमें से 5 पिन्स अंदर आ रही हैं, लेकिन एक बाहर जा रही है, आई एन टी ए बार। ये क्या है, आई एन टी का मतलब होता है interrupt, आई एन टी का मतलब interrupt, आर का मतलब रिक्वेस्ट। इसको ध्यान समझिए, आई एन टी का मतलब interrupt, आर का मतलब रिक्वेस्ट, आई एन टी का मतलब interrupt, ए का मतलब acknowledgement, interrupt acknowledgement. R S T restart को बोलते हैं 5.5, 6.5, 7.5, आर एस टी 5.5, आर एस टी 6.5, आर एस टी 7.5। यदि interrupt पढ़ने आए हैं तो ब्लॉक डायग्राम, पिन डायग्राम पढ़ लिए होंगे, ठीक है ना। एक आता है interrupt ट्रैप, ट्रैप क्लियर है। तो एक ये आए हैं कैसे Microprocessor में, hardware interrupts. ये कौन से interrupts हैं सब, hardware interrupts हैं।
ये सब hardware interrupts. तो Microprocessor में hardware interrupts कितने होते हैं बोलो, बोलिए, यहाँ पर फाइव होते हैं या सिक्स? कितने interrupts हैं यहाँ पर, फाइव या सिक्स? नो, कितने interrupts हैं, कितने? फाइव interrupts हैं यहाँ पर। सिक्स पिन्स हैं interrupt से रिलेटेड, लेकिन interrupts फाइव हैं। कौन से फाइव हैं? छह पिन है, एक नहीं है। ये कौन सा नहीं है? जो बाहर पिन जा रही है interrupt एक्नॉलेजमेंट वाली, ये वाली पिन, ये वाली interrupt नहीं है। Interrupt आया था जो उसको एक्नॉलेजमेंट करने के लिए चला गया है। क्लियर है? बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है, यहाँ नहीं भागना है कि क्लासिफिकेशन करें इसको रट्टा मारें, नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप वीडियो में बने रहिए, एकदम याद हो जाना चाहिए यहीं पर। और इस थ्योरी को एक बार पढ़ेंगे, हमारे एग्जाम्पल ध्यान रखेंगे जो हमने समझाया, ये थ्योरी अपने आप लर्न हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। कोई जरूरी नहीं बिल्कुल ऐसा ही लिखें, थोड़ी बहुत बदल जाए, बात वो हो जानी चाहिए जो कहनी है, जो जरूरी है। तो interrupt इसके बाद आया है, यहाँ पर पांच interrupts हैं, hardware interrupts हैं। कौन कौन से पांच interrupts हैं hardware interrupts? देखिए I N T R, R S T five point five, six point five, seven point five one trap. तो ये hardware interrupts Microprocessor के यही होते हैं जो ब्लॉक डायग्राम में और पिन डायग्राम में दिखा करते हैं। ये छह पिनें होती हैं Microprocessor, यदि पिन डायग्राम पढ़े होंगे तो। क्लियर है? तो ये छह interrupt हैं। यहाँ पर आते हैं अब क्लासिफिकेशन ऑफ interrupts. तो क्लासिफिकेशन ऑफ interrupts में लिखा था, यहाँ पर लास्ट सेंटेंस बचा था, 8085 में यूपी है फाइव hardware interrupts, यही पांच hardware interrupts है, फाइव hardware interrupts, ये वाला है फाइव hardware interrupts, ये five hardware interrupts and eight software interrupts. S oblique W का मतलब सॉफ्टवेयर, एच ऑब्लिक डब्ल्यू का मतलब हार्डवेयर। शॉर्ट में hardware interrupts फाइव होते हैं और एट होते हैं software interrupts. तो टोटल interrupts म्यूपी में कितने हो गए हैं, कितने? Five plus eight equal to thirteen interrupts हो गए हैं। थर्टीन interrupts हो गए हैं Microprocessor में भाई टोटल। एट जीरो एट फाइव की बात कर रहे हैं हम, कितने interrupts हो गए हैं? थर्टीन interrupts हो गए हैं। क्लियर है? अभी इसकी और डिटेल में बात करेंगे। अब आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ interrupts में। Microprocessor में क्लासिफिकेशन तीन तरह से किया जा सकता है, तीन तरह से क्लासिफिकेशन किया जा सकता है। पहला है, यहाँ पर लिखा नहीं है अभी पूरा, क्लासिफिकेशन ऑफ 8085 interrupts. पहला है ये हार्डवेयर एंड software interrupts, एक हो गया। हार्डवेयर एंड software interrupts को ध्यान में रखते हुए क्लासिफिकेशन किया जाए। टोटल थर्टीन interrupts से एट प्लस फाइव, तो हार्डवेयर कितने थे? हार्डवेयर तो फाइव थे एंड software interrupts एट थे। अभी सॉफ्टवेयर की हमने बात नहीं की है, software interrupts बात है, जब यहाँ आएंगे तब हम बात करेंगे। ये इंस्ट्रक्शन होती हैं interrupts रिलेटेड, आठ इंस्ट्रक्शन होती हैं, उन्हीं को हम interrupt बोलते हैं, interrupt रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस। वही आठ, आठ, आठ इंस्ट्रक्शन होती हैं interrupt रिलेटेड। आर एस टी जीरो से आर एस टी सेवन तक ही लिखा हुआ है। ये कितने आठ हैं, आर एस टी जीरो से आर एस टी सेवन तक, ये software interrupts हैं। और फाइव क्या है? फाइव hardware interrupts हैं, फाइव hardware interrupts हैं और एट software interrupts हैं। तो इसको क्या बोलेंगे हम?
क्लासिफिकेशन ऑफ interrupts कौन सा? हार्डवेयर एंड software interrupts का क्लासिफिकेशन। दूसरा क्या आएगा? Maskable and non maskable interrupts. Maskable and non maskable interrupts, दो तरह का क्लासिफिकेशन। अब मास्केबल क्या होता है? जिसको पेंडिंग, जिस interrupt को थोड़ी देर पेंडिंग में रखा जा सकता है वो सभी interrupts कहलाएंगे मास्केबल interrupt। जिन interrupts को पेंडिंग में नहीं रखा जा सकता, वेट नहीं कराया जा सकता, उसकी बात को तुरंत सुनना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा तो उसको बोलेंगे non maskable interrupts। अभी तीसरा क्लासिफिकेशन और आएगा, यहाँ जगह नहीं है इसलिए हमने यहाँ पर अभी इसकी जरूरत है इसलिए, इसलिए उसको हटा नहीं रहे, इसलिए हम यहाँ पर ये पूरा नहीं कर रहे हैं, पहले इसको समझा ले जाएं। फाइव hardware interrupts आ गए हैं। ये ब्लॉक डायग्राम, पिन डायग्राम बहुत डिटेल पड़ा है, हम अभी बता चुके हैं। software interrupts क्या होते हैं, देखिए software interrupts होते हैं। 8085 MUP have 8 software related, software interrupt related instructions. That's why MUP eight zero, MUP 8085 MUP have 8 software interrupts. वो interrupts कौन से होते हैं? 8 जो होते हैं, R S T zero, R S T one, R S T two, R S T three से लेके आर एस टी सेवन तक 8 हो गए हैं। तो ये कितने थे भाई hardware interrupts? 5 थे। ये कितने हो गए यहाँ पर? 8 हो गए हैं। तो पूरा 13 टोटल हाई interrupts थे, 13 interrupts थे और 13 में से 5 वहाँ हैं तो 8 यहाँ। इस क्लासिफिकेशन 13 चाहिए हमें पूरे। क्लियर है? ये हो गया hardware and software interrupt. Software interrupts कैसे आता है? ये तो पिनों के थ्रू आता है, हार्डवेयर के थ्रू, पिन्स के थ्रू आता है, ये एक्सटर्नल डिवाइस भेजती है। ये कहाँ से आता है? Microprocessor के प्रोग्राम में ही, Microprocessor के प्रोग्राम में भी सभी instruction M B I A comma B, M B I A A comma three two H लिखा हमने, ए एट बी लिख दिया, सब ट्रैक सब सी लिख दिया और उसके बाद एक लगा दिया आर एस टी फोर। मान लो हमने लगा दिया आर एस टी फोर, इनमें से कोई इंस्ट्रक्शन, तो ऊपर से प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो, होता चला आएगा। यदि आर एस टी फोर मिल गई मतलब उसको एक interrupt मिल गया। कौन सा interrupt मिल गया? Software interrupt. क्लियर है? Hardware interrupts कहाँ से आएगा? वो बाहर से आएगा, वो इस प्रोग्राम में नहीं आएगा बीच में। तो ये, ये इंस्ट्रक्शन के थ्रू प्रोग्राम में ही होता है। और ए वाला कहाँ होता है? ये कहाँ होता है? ये बाहर से आता है, एक्सटर्नल डिवाइस भेजती है। अभी इसका डिटेल और होगा, कौन भेजता है बाहर से, यदि कहो तो अभी मैं बता देता हूँ। बाहर से ये hardware interrupts भेज कौन रहा होगा, ये क्वेश्चन बन रहा होगा आपके दिमाग में कि hardware interrupts कौन भेज रहा होगा। यहाँ पर मैं बना लेता हूँ, hardware interrupts भेज रहा होगा। यहाँ पर एक चिप होती है आपकी, ये कोई एक इनपुट आउटपुट डिवाइस होती है, वो भेजती है। यहाँ पर एक चिप होती है, कौन सी? 8259, पता नहीं इससे दिखेगा नहीं, इसलिए यहाँ पर कौन सी चिप होती है? Eight two, eight two five nine एक चिप होती है, इसको बोलते हैं पी आई C program P I C का मतलब है प्रोग्रामेबल interrupt कंट्रोलर वाली चिप होती है, एक आईसी में बनी होती है। कितनी, कौन सी आईसी होती है, उस आईसी का नंबर कितना है, eight two five nine, eight two five nine, eight two five nine P I C interrupt से रिलेटेड एक आईसी होती है। तो इस पिन पर क्या होता है, एक पिन इससे बाहर निकल रही होती है, जो इससे बाहर निकल रही होती है एक पिन, उसका नाम क्या होता है, उस पिन का नाम क्या होता है, उस पिन का नाम क्या होता है जो बाहर निकल रही है, इसका पिन का नाम होता है I N T, I N T, I N T का मतलब है interrupt, ये बाहर जा रही है, क्लियर है, एट टू फाइव नाइन के पास। और एट टू फाइव नाइन के पास एक पिन होती है अंदर की तरफ, एक होती है अंदर की तरफ, उसके पास कौन सी होती है, आई एन टी ए होती है। जैसे इसमें थी एक I N T A बार थी, और इसमें अगर यहाँ पर है तो यहाँ पर बबल लगा रहता है आई एन टी ए। तो देखिए यहाँ से जब interrupt को कोई interrupt Microprocessor से कोई अर्जेंट काम कराना होगा तो ये eight two five nine chip programmable interrupt controller chip एक रिक्वेस्ट भेजेगी Microprocessor को, Microprocessor को एक रिक्वेस्ट भेजेगी, कौन सी पिन से, इस पिन से बाहर जाएगी आई एन टी, इसकी interrupt रिक्वेस्ट पिन है। और ये जाके कहाँ कनेक्ट हो जाएगी भाई, ये वाली पिन, ये वाली पिन आके यहाँ कनेक्ट हो जाएगी इससे I N, I N T R से। आई एन टी आर का मतलब interrupt रिक्वेस्ट पिन, इससे पिन निकली है जो इसमें अंदर गई है वो interrupt रिक्वेस्ट मिल गई। इन छह पिनों में से सबसे पहले यही पिन काम करती है आई एन टी आर, क्लियर है। जब Microprocessor जैसे ही ऐसी interrupt रिक्वेस्ट आएगा तो Microprocessor जो अपना प्रेजेंट में काम कर रहा होगा ऑपरेशन या करंट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट कर रहा होगा, जो बीच में फंसी होगी, उस इंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करेगा, तुरंत नहीं सुनेगा बात को, उस इंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करेगा, क्लियर है। फिर उसके बाद जब अपने काम को Microprocessor रोक लेगा, जैसे हमने ये एग्जाम्पल दिया था वहां पर एडिशन में नाइन आया था, ऐसी Microprocessor कोई काम कर रहा हो आई एन टी आर आ गई तो Microprocessor अपने प्रोग्राम जो कर रहा था उसको रोकेगा, स्टॉप करेगा, और जब लास्ट में जो उसका रिजल्ट था उसको स्टोर करेगा कहीं पर, वो बात की बात है कहाँ करेगा, तो वो वहाँ स्टोर करेगा। जब वो तैयार हो जाएगा interrupt से रिलेटेड काम करने के लिए तो Microprocessor एक सिग्नल भेजेगा किसको, उसी डिवाइस को जिसने एट टू फाइव नाइन को जिसने आई एन टी भेजी थी, रिक्वेस्ट भेजी थी, उसी को एक सिग्नल भेजेगा बाहर को, बाहर को एक सिग्नल भेजेगा, तो इससे इसका कनेक्शन हो जाएगा। तो आई एन टी ए, यहाँ पर आई एन टी ए बार था, क्लियर है। तो यहाँ से जीरो जाएगा, यहाँ बबल लेगा, जीरो का वन मिल गया, interrupt से रिलेटेड ऑपरेशन। अब मा-, ये, ये, ये टू फाइव नाइन है। अब जो भी interrupt से आ रहे होंगे five point R S T five point five, six point seven point five, इनसे रिलेटेड काम होने लगेगा। अब interrupts की बात आती है, interrupt कोई एक नहीं आता एक टाइम में, interrupt एक टाइम में दो भी आ सकते हैं, तीन भी आ सकते हैं, चार भी आ सकते हैं, ये कोई बाउंडेशन नहीं एक बार में interrupt आए।
क्लियर है? एक एक ऐसा नहीं है जरूरी कि एक बार में एक ही interrupt आ सकता है, हो सकता है दो interrupt आ जाएं। अब जब दो interrupt आ जाएंगे तो Microprocessor क्या काम करेगा उसकी बात थोड़ी देर में करते हैं। क्लियर है? यहाँ पर बात होगी वो स्पष्ट। क्लियर है? तो ये तो हो गया हार्डवेयर एंड software interrupts. अब इसको डिटेल नहीं बता रहे, सिर्फ क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन में हम डिटेल ये, ये आ गया। दूसरा क्लासिफिकेशन कैसा होगा? दूसरा क्लासिफिकेशन ऐसे किया जा सकता है, 8085 में कुछ interrupt मास्केबल होते हैं, कुछ नॉन मास्केबल होते हैं। तो यहाँ पर डाली हमने हेडिंग, दूसरा क्लासिफिकेशन हुआ, पहला तो हुआ था हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, दूसरा हुआ maskable and non maskable interrupts. तो maskable interrupts ये हैं, non maskable interrupts ये हैं। तो maskable interrupts का, मास्केबल का मतलब क्या होता है? मास्केबल का मतलब होता है एक तरह से मस्का लगा देना। जैसे कुछ मास्केबल का मतलब है यदि दो लोग कोई बात कर रहे हैं आपस में, कोई प्रोग्राम या एग्जीक्यूशन चल रहा है, क्लियर है, या हम, हम कोई प्रोग्राम कर रहे हैं, हम पढ़ा रहे हैं, कोई बच्चा वहां से ऐसा क्वेश्चन करे तो हो सकता है हम उसकी बात को सुने ही ना, इग्नोर कर दें थोड़ी देर के लिए। क्लियर है? तो उसको मस्का लगा दिया, बैठो चुप बैठो, <laughs> तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे maskable interrupt. क्लियर है? तो जो interrupts को पेंडिंग में रखा जा सकता है, थोड़ी देर के लिए रोका जा सकता है, पेंडिंग में रखा जा सकता है, क्लियर है, वैसे interrupts को बोलते हैं हम कौन सा? maskable interrupts. तो 8085 Microprocessor टोटल इतने ही interrupts हैं, इन्हीं में से कुछ मास्केबल होंगे, इन्हीं में से कुछ नॉन मास्केबल होंगे। मास्केबल और नॉन मास्केबल, तो इन्हीं में से कुछ होंगे मास्केबल, कुछ होंगे नॉन मास्केबल। जिनको थोड़ी देर पेंडिंग में रखा जा सकता है, मतलब जिनकी एक तरह से इज्जत कम है, उसको मास्केबल बोल देंगे। जिनको बिल्कुल नहीं रोका जा सकता, उसकी बात तुरंत सुननी पड़ेगी, उसको बोलेंगे नॉन maskable interrupt. क्लियर है? यदि हम आपको पढ़ा रहे हैं, यदि आप लोगों ने interrupt किया, किसी ने भी, तुम लोग, आप लोगों ने किसी ने interrupt हमें डिस्टर्ब किया, हम Microprocessor हैं, आप लोग interrupt हैं, और आप लोग interrupt हैं, hardware interrupt. क्लियर? ध्यान समझिएगा। अब आप लोगों ने क्वेश्चन पूछा तो क्वेश्चन डायरेक्ट थोड़ी हमसे पूछ लेंगे। कैसे पूछेंगे क्वेश्चन? एक वहां से सबसे पहले सिग्नल भेजेंगे टीचर को, टीचर को वहां से सिग्नल भेजेंगे, या तो हैंड राइज करेंगे या कोई एक्टिविटी जैसी करेंगे, टीचर समझ जाएगा बच्चा क्वेश्चन पूछना चाहता है। तो वो क्या भेजा आपने, हैंड राइज किया, थोड़ी सा ऐसे कर दिया, इसका मतलब क्या भेजा आपने टीचर के पास? Microprocessor प्रोग्राम रन हो रहा है, टीचर कर रहा है, आपने क्या भेजा? I N T R भेजी, I N T R interrupt request. अब आपको अब वेट करना है स्टूडेंट को कि टीचर कब बात सुनता है, तो तुरंत टीचर क्या करेगा, तुरंत समझेगा बच्चे ने क्वेश्चन पूछना चाह रहा है, अपने सेंटेंस को यहाँ तुरंत खत्म करेगा, दिमाग में सेट करेगा कहाँ रोक रहे हैं, तुरंत क्वेश्चन, तुरंत बच्चे को कोई एक सिग्नल टीचर पहुंचेगा, टीचर एक सिग्नल भेजेगा, कौन सा? Interrupt acknowledgement. अब टीचर कैसे सिग्नल भेजेगा? आपने ऐसे हैंड राइज किया था, टीचर ऐसे करेगा, टीचर एक सिग्नल भेजेगा interrupt एक्नॉलेजमेंट, बच्चा समझ जाएगा मुझसे कहा गया, जिसने हैंड राइज किया था, जिसने I N T R interrupt request भेजा था, वो समझ गया कि हमसे क्वेश्चन, हमें अब क्वेश्चन पूछना है। अब बच्चा क्वेश्चन पूछेगा। बच्चा हो सकता है यहाँ पर इंटरप्टेड हो गया Microprocessor, हम इंटरप्टेड हो गए। अब यहाँ पर दो, हो सकता है दो बच्चे interrupt भेज दें, हो सकता है दो बच्चे interrupt भेज दें, तो क्या होगा? यदि दो बच्चे, दो बच्चे interrupt भेज देते हैं तब क्या होगा? तो इन दो में से किसी एक की बात सुनेगा, सबकी बात दो, दो को या तीन या चार एक साथ आ सकते हैं, तो किसकी बात सुनेगा? पता नहीं किसकी बात सुनेगा। पहले यहाँ पर आती है बात एक प्रायोरिटी की, किसकी प्रायोरिटी है, तो किसी एक टाइम में एक ही की बात सुनेगा, एक का काम करेगा। क्लियर? तो maskable interrupts किसे बोलते हैं? जिसको थोड़ी देर पेंडिंग में रखा जा सकता है। क्लियर है? Non maskable interrupts किसे बोलते हैं? जिसको पेंडिंग में बिल्कुल भी नहीं रखा जा सकता है। यदि क्लास रनिंग में है, क्लास चल रही है और आप पढ़ रहे हैं और हम पढ़ा रहे हैं, और यदि कोई interrupt ऐसा आ जाए non maskable interrupt, तो, तो क्या होगा? हम तुरंत बात को छोड़ेंगे और तुरंत क्या करेंगे, हम तुरंत हम उसकी बात सुनेंगे। कौन आ जाए ऐसा जिसकी हम बात तुरंत सुनेंगे? हम सुनेंगे यदि डायरेक्टर साहब आ जाएं, डायरेक्टर सर आ जाएं यदि क्लास में, तो हम सब कुछ छोड़ के तुरंत डायरेक्टर सर का को की बात सुनेंगे, क्या कहा जा रहा है। क्लियर है? तो हमारा ये कहलाएंगे non maskable interrupt, क्योंकि डायरेक्टर सर से ये नहीं कहा जा सकता अभी थोड़ी देर रुको, तुरंत बात non maskable, उनको पेंडिंग में नहीं रखा जा सकता है, उनकी बात तुरंत सुननी पड़ेगी। क्लियर है? तो maskable interrupts कौन कौन से होते हैं पहले ये बात कर ले। इन्हीं में से हैं सब, ये दोनों बनने हैं, दोनों बनने हैं तो इन्हीं में से छटने हैं इधर उधर, तो इसमें से छांटने हैं। maskable interrupts कौन से हैं? कुछ नहीं करना है maskable interrupt छांटने में, इसमें से ट्रैप इसमें ले आइए, एट तो ये पहले से थे, एट यहीं पर रहेंगे यहाँ पर, और ट्रैप यहाँ ले आइए, चार बचेंगे। तो R S T seven point six point five, five point five और I N T R यहाँ और लिख देता हूँ मैं, I N T R पूरा किया नहीं था कि ताकि समझाते समय लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या लिख दूं मैं, एक interrupt है यहाँ पर I N T R interrupt request. तो ये चार interrupts जो थे ये कौन से, ये अलग आ गए यहाँ पर। अब बात आती है कि यहाँ पर क्या आएंगे, यहाँ पर कौन कौन से interrupts आएंगे। यहाँ पर ये थर्टीन है, यहाँ पर थर्टीन चाहिए तो यहाँ पर फोर हो गए, तो यहाँ कितने होने चाहिए भाई, यहाँ पर नाइन आना चाहिए आपके, थर्टीन चाहिए ना, नाइन प्लस फोर थर्टीन। इनमें से एक छट गया, एक ट्रैप आ गया इधर, तो मैं यहाँ क्या लिख दूं ट्रैप को, T R A P trap, और क्या लिख दूं आर एस टी जीरो से लेके कहां तक आ गया होगा समझ में, समझने वालों को, आर एस टी कहां तक, सेवन तक। तो एट प्लस वन नाइन हो गए, ये वन नंबर का हो गया और ये नाइन नंबर का हो गया, नाइन interrupts आ गए हैं। कौन कौन से, कौन से non maskable interrupts है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने वहां लिखी नहीं थी अभी तक, जब बीच में आएंगे तभी हम लिखेंगे वो। ट्रैप का एक दूसरा नाम होता है, ट्रैप को एक दूसरे नाम से भी जानते हैं जो कहीं मिलेगा नहीं, लिख दें अभी बाद में भटक ना जाए। ट्रैप को बोलते हैं दूसरा नाम आर एस टी कितना, 4.5 बोलते हैं ट्रैप को। ट्रैप को कितना बोलते हैं? आर एस टी 4.5। दो तीन जगह हम लिखे दे रहे हैं ताकि ये आपके फ्लो में आ जाए, क्योंकि ये कहीं पर कहीं पर लिखा नहीं है बार बार। ये क्वेश्चन बहुत आता है कंपटीशन में, ट्रैप से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन आता है, interrupt से रिलेटेड ही बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो ये हो गए हार्ड maskable interrupts, इनको पेंडिंग में रखा जा सकता है थोड़ी देर, लेकिन इनको नहीं रखा जा सकता है। ये non maskable interrupt, trap आ गया तुरंत बात सुननी पड़ेगी। आर एस टी जीरो, आर एस टी वन, ये तो software interrupts हैं, इनकी बात तुरंत सुननी पड़ेगी। क्लियर है? इसको, इसको हम यहाँ से हटाते हैं। अब आती है बात तीसरा क्लासिफिकेशन, हमने बताया था तीन तरह से क्लासिफिकेशन, इसको दिमाग में रखना है आपको बिल्कुल। ये, ये वाला फिगर कहीं मिलेगा नहीं जल्दी, क्लियर है? किताबों में लिखेंगे तो ये इतना नहीं लिखेगा, ये, ये कहाँ यूज हो रहा है। ये interrupts जो हैं इसको हटाता हूं मैं। इसके बाद तीसरा क्लासिफिकेशन, तीन तरह से क्लासिफिकेशन किया जाता है 8085 के interrupts का। मास्केबल, सॉरी पहला होता है, कोई भी कर लो, हार्डवेयर एंड software interrupts. दूसरा कौन सा होता है? Maskable and non maskable interrupts. तो दो तो हो गए हैं आपके। तीसरा और क्लासिफिकेशन होता है, कौन सा होता है भाई तीसरा क्लासिफिकेशन? एक होता है यहाँ पर एट फोर नाइन प्लस फोर, तो यहाँ पर भी थर्टीन चाहिए दोनों में मिला के, और इन्हीं में से छटने हैं, इन्हीं में से छटने हैं। कौन सा? तीसरा होता है vectored and non vectored interrupts. कौन सा? Vectored and non vectored, non vectored, vectored and non vectored interrupts, interrupts, vectored and non vectored interrupts. अब आती है बात वेक्टर्ड और non vectored interrupts में टोटल कितने होने चाहिए। यहाँ पर टोटल कितने होते हैं यहाँ पर बता देते हैं। यहाँ पर vectored interrupts तेरह में से, थर्टीन में से ट्वेल्व vectored interrupts होते हैं, और वन होता है, ओनली वन होता है non vectored interrupts. तो यदि एक ध्यान कर लें कौन सा non vectored interrupt है तो आपको ट्वेल्व की टेंशन ही नहीं है कोई। तो क्लियर है। सबसे पहले तो यहाँ समझना, क्लासिफिकेशन करना नहीं है, समझना भी है साथ में। Vectored interrupt का मतलब क्या है? जिनकी वेक्टर लोकेशन होती है। वेक्टर लोकेशन का मतलब क्या? जिनका मेमोरी का एड्रेस होता है कोई, जिन जिन interrupt का अपना कोई एड्रेस होता है उसको बोलते हैं vectored interrupts. क्लियर है? जिस जिस interrupt का अपना कोई एड्रेस होता है उसको बोलते हैं vectored interrupts, या vectored interrupts कह सकते हैं। और दूसरा इसको क्या कहते हैं? वेक्टर लोकेशन interrupts कह सकते हैं। इसकी वेक्टर लोकेशन होगी। वेक्टर लोकेशन, लोकेशन का मतलब एड्रेस, वेक्टर एड्रेस, इसका कोई एड्रेस होगा, एड्रेस होगा। इसका भी non vector interrupts है, इसमें एड्रेस होगा या नहीं? नॉन वेक्टर्ड है। वेक्टर्ड में एड्रेस है लेकिन नॉन वेक्टर में एड्रेस होगा या नहीं? नहीं होगा। तो इसमें कोई भी नहीं होगा। तो non vector interrupts एक ही होता है, वो कौन सा होता है? I N T R.
I N T R. I N T R के आगे कोई नंबर नहीं लिखा होता, ध्यान रखिए। इन सभी में सब आर एस टी जीरो से आर एस टी सेवन तक सब में नंबर लिखे हैं। ट्रैप में नहीं लिखा दिख रहा तो हमने लिख दिया R S T four point five, five point six, seven point five जो भी, लेकिन आई एन टी आर में कहीं नंबर नहीं है, ना यहाँ ना वहाँ। तो इसमें कोई नंबर इसीलिए तो लिखा नहीं गया क्योंकि इसकी कोई लोकेशन होती नहीं, कोई एड्रेस होती नहीं, किसी नंबर की जरूरत नहीं। ये नंबर बहुत काम के हैं, अभी हम प्रूव कराएंगे, ये प्रूव कराएंगे इस नंबर का मतलब क्या है। 5.5 क्यों रखा, 6.5 क्यों रखा, आर एस टी जीरो क्यों रखा, इसका 4.5 है, इसका मतलब क्या है, क्लियर है। तो अभी तो सिर्फ क्लासिफिकेशन चल रहा है। अब आते हैं हम कहाँ, vectored interrupts कौन कौन से होते हैं भाई। वन से लेके वन नंबर पर कौन सा है भाई, ध्यान रख-, रखिए। अब एक ही छठा इनमें से, ये थर्टीन में से एक छठा, तो आई एन टी आर यहाँ चला गया, तो यहाँ इतने बचे होंगे। कौन से बचे होंगे भाई, ट्रैप, ट्रैप बचा होगा। नंबर टू पर कौन सा जाएगा, आर एस टी जो यहाँ लिखे हैं seven point five, six point five, five point five. इसके बाद कौन सा होगा, नंबर टू थ्री हो गया, फोर हो गया, क्यों, और फाइव नंबर पर क्या जाएगा, चार है ना, तो ये आई एन टी आर ए पांच थे यहाँ पर, तो एक चला गया आई एन टी आर, तो चार ही बचे। इसके बाद क्या होगा यहाँ पर, आर एस टी जीरो से लेके डॉट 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 कहाँ पर, नंबर ट्वेल्व कहाँ तक, ट्वेल्व तक जाएगा ये, समझ लो। आर एस टी कितना, आर एस टी सेवन तक जाएगा, ये डॉट डॉट है भाई यहाँ पर, R S T zero, R S T one, R S T seven तक। तो ये कौन से interrupts हो गए हैं, vectored interrupts हो गए हैं। ये कितने हैं, ट्वेल्व हैं, यहाँ ट्वेल्व थे, थर्टीन टोटल थे, एक बचा यहाँ पर, कौन सा, आई एन टी आर। क्लियर है, ये हो गया वेक्टर। इनकी वेक्टर लोकेशन होती है, कितने बिट की होती है, ये मेमोरी का एड्रेस होता है। 8085 की मेमोरी का एड्रेस कितने बिट का होता है, सिक्सटीन बिट का। तो हर एक की वेक्टर लोकेशन कितने बिट की होगी, सिक्सटीन बिट की। अब ये नंबर क्यों लिखे, इनकी वेक्टर लोकेशन कैसे होती होगी, कैसे होती होगी, मतलब वेक्टर लोकेशन क्यों चाहिए। जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा, interrupt से रिलेटेड काम होगा, तो मेन प्रोग्राम को छोड़ के आईएसआर पर चला जाएगा। आईएसआर का मतलब क्या है, interrupt service routine, interrupt से रिलेटेड सर्विस करने वाले रूटीन पर चला जाएगा। तो उस रूटीन का एड्रेस, स्टार्टिंग एड्रेस किसके पास होगा, वो यही नंबर है, interrupt सर्विस रूटीन। इनकी वेक्टर लोकेशन होगी सबकी। क्लियर है। तो यहाँ पर इसकी भी चार इनकी थी, चार, आठ ये हैं, चार ये हैं जिनकी नंबर लिखा है, बारह हो गए vectored interrupts और एक बचा आई एन टी आर जिसमें कोई नंबर नहीं था। क्लियर है। तो इस वीडियो में इतना ही रहे। अच्छा एक चीज़ और, इस वीडियो में क्या था, कुछ सिर्फ एक क्वेश्चन इतना था, what is interrupt, समझ में आ गया होगा, बहुत अच्छे समझ में आना चाहिए। एक बार में समझ में आया, दो बार वीडियो देख लें। इसके बाद क्लासिफिकेशन था यहाँ पर, अभी किसी interrupt को हमने डिटेल में नहीं बताया है।
अब आपको ऐसा नोट्स चाहिए या समझना है कि कौन से interrupts होते हैं, क्या-क्या लिखा जाएगा, ये लिखने को आएगा। Interrupts का कंप्लीशन से लेके गेट से लेके किसी भी एग्जाम में interrupts के बहुत क्वेश्चन होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बहुत बनते हैं इस पर। वेक्टर लोकेशन कितनी होती है, vectored interrupt कौन सा, non vectored interrupt कौन सी है, इसकी वेक्टर लोकेशन कितनी होती है, ट्रैप की वेक्टर, ट्रैप का बहुत पूछता है क्योंकि ट्रैप में R S T four point five कहीं लिखा नहीं मिलता, इसलिए वहाँ फंस जाते हैं बच्चे। इसलिए विशेष ध्यान दें, रेड पेन से लिखा है यहाँ पर, ठीक है। तो इनको अगर आपको आगे पढ़ना है तो हमारा hardware interrupts का वीडियो अलग बना है, software, hardware and software interrupts का जो क्लास में तीन द तीनों का इसका वीडियो है, इसका वीडियो देखिए आगे आप। Maskable non maskable interrupts of 8085 MUP नाम से एक वीडियो है, ये vector and non vector interrupts of 8085 MUP। इसलिए अलग अलग क्वेश्चन भी पूछता है, सिर्फ इतना पूछता है, एक बार में पूछेगा तो इतना ही पूछेगा, पूरा एक साथ नहीं पूछेगा, पूछेगा तो maskable non maskable interrupt, इसलिए वीडियो हमने अलग अलग रखे हैं। तो ये पहला वीडियो है, अभी इसके बाद एक वीडियो इसका देख सकते हैं आप, एक इसका देख सकते हैं और एक इसका, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही रहने दें, आगे देखना है तो वीडियो आगे देखें। Okay, thank you, thank you, thank you.